So guys, I welcome all of you on my channel hamara jharkhand. आज का हमारा जो लेक्चर है ज्योग्राफी का लेक्चर है। हम INDIAN GEOGRAPHY पढ़ रहे थे, तो INDIAN GEOGRAPHY का एक लेक्चर मैंने आपको दे दिया था, ये उसका दूसरा पार्ट है। सो, हम बेसिकली ज्योग्राफी में, भूगोल में हम फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया कवर कर रहे थे, फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया कवर कर रहे थे, फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया। तो फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया मतलब भारत का भौतिक भूगोल के बारे में हम अध्ययन कर रहे थे। तो हमने इसमें जो पहला लेक्चर आपको दिया था उसमें हमने बहुत सारा बेसिक बातों पर चर्चा करी थी। आज हम उसी को एक्सटेंड करते हैं आगे, मैंने जो बताया था उसी को थोड़ा सा हम आगे लेके चलेंगे। सो आइए देखते हैं। चलिए, मैंने कहाँ लेक्चर को रुका हुआ था, मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई थी, एक बार थोड़ा थोड़ा चीज़ों को रिकॉल करते चलेंगे। तो जो लोग भी जेपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आप English Hindi किसी मीडियम में तैयारी कर रहे हो, तो इस चैनल पे आपको hamara jharkhand चैनल पे ये हमारा एप्लीकेशन है, आप डाउनलोड कर सकते हो। और जेपीएससी, JSSC, एक्साइज, एसआई जो भी कोर्सेज है आप उससे जुड़ के अपनी तैयारी को अच्छा कर सकते हो, ठीक है। And this is me your mentor and guide. So हम पढ़ रहे थे ज्योग्राफी और INDIAN GEOGRAPHY में भी हम फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया मैंने स्टार्ट करा था। एक लेक्चर आपको दिया हुआ, दूसरा लेक्चर आज हम देखने वाले हैं। ये बेसिकली हमने देखो हम स्टार्ट क्या कर रहे हैं, तो हमने ये फिजिकल ज्योग्राफी स्टार्ट कर रखा है और अभी जो भी लेक्चर्स आएंगे इसी में आएंगे। इसी इसमें भी हमने अभी तक बेसिक इंट्रोडक्शन की बातें करी थी। आज हम एंट्री कर जाएंगे फिजियोग्राफी ऑफ हिमालय, ठीक है। सो आज हम इसमें एंट्री कर जाएंगे, इसको देखेंगे। फिर हम देखने वाले हैं नॉर्दर्न, अभी तो मैं अभी तो मैं जो आपको पढ़ाने वाला हूँ नॉर्दर्न माउंटेन चेन हिमालय के बारे में बात करेंगे, फिर हम इंडियन प्लेन की बात करेंगे, फिर पेनिनसुला ऑफ इंडिया, फिर आइलैंड, कोस्टलाइन। इसके बाद हम धीरे धीरे ड्रेनेज, क्लाइमेट, सॉइल, इन सबको कवर करने वाले हैं इस टॉपिक के अंदर। ओके, तो चलिए हम देखते हैं हमने कहाँ लेक्चर को रोका हुआ था। ये सब मैंने आपको बता दिया था, ये सब नाम आपको याद रखने हैं। <clears throat> Bharat के हमने ऑफिशियल नॉन ऑफिशियल दोनों नामों की चर्चा करी थी, जिसमें मैंने बताया था आर्टिकल वन में दो नाम आए हैं, भारत और इंडिया, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। फिर मैंने बताया था किस किस द्वीपों को क्या क्या नाम दिया गया था पहले, ये सब चीज़ें जैसे मैंने बताया था यहाँ पे क्रौंच द्वीप, प्लक्ष द्वीप, पुष्कर द्वीप, कुश द्वीप, शक द्वीप, ये सब किसको इसको बोला गया है। फिर हमने बात करी थी कि अगर भारत की स्थिति की लोकेशन की बात करें तो भारत कहाँ आता है, तो भारत भारत जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध में आता है, उसमें भी एशिया का पार्ट है, उसमें भी साउथ एशिया का पार्ट है, उसमें भी इंडियन सब कॉन्टिनेंट का हिस्सा। और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पांच कंट्री हैं, इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, भूटान और बांग्लादेश। तो ये पांचों की चर्चा हमने कर रही थी, मैप में बाकायदा मैंने आपको दिखाया था। फिर हमने आपको बताया भी था कि भारत क्षेत्रफल के स्थान पे, भारत टोटल क्षेत्र के हिसाब से, टोटल एरिया के हिसाब से कौन से रैंक पे है, पॉपुलेशन के हिसाब से कौन से रैंक पे है, लाइव स्टॉक के हिसाब से, पशुधन के हिसाब से कौन से रैंक पे पूरे विश्व में आता है। तो इस, इसकी चर्चा भी हमने कर रखी थी।
फिर हमने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था कि क्यों हम जब अपने अर्थ को प्लॉट करते हैं तो Tropic of Cancer, Capricorn, Arctic Antarctic circle को twenty three and half degree and sixty six and half पे ही क्यों लेते हैं, क्यों हम दूसरे एंगल पर नहीं लेते हैं। फिर मैंने आपको जोन भी बता रखा था कि कौन सा टॉरिड जोन है, कौन सा टेम्परेट जोन है, कौन सा फ्रिजिड जोन है। इस तरह से यहाँ पे उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध और शीत कटिबंध, इसकी बात भी हमने कर रखी थी। फिर हमने आपको लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड अच्छे से समझा दिया था। और अब हम बात करने वाले हैं, ये सब मैंने आपको बता ही दिया था टाइम कैसे कैलकुलेट करते हैं कि एक डिग्री कवर करने में आपको चार मिनट का वक्त लगता है, ठीक है, ये भी हमने आपको बता दिया था। तो टोटल जी एम टी और I S T जो है, जी एम टी जो ग्रीनविच मीन टाइम है, जिसको कि आप वर्ल्ड कॉमन टाइम बोलते हो, विश्व का जो कॉमन समय मापक है उसको लेते हो आप, और I S T जो आपका इंडियन स्टैंडर्ड टाइमलाइन जो है, इन दोनों के बीच में कितना का डिफरेंस है, तो साढ़े पाँच आवर का मैंने आपको बता दिया था कि I S T जो है जी एम टी से साढ़े पाँच घंटा आगे चलता है, अहेड है। फिर इसकी भी हमने चर्चा करी दी थी कि कौन सा लाइन पैरेलल है, कौन सा वर्टिकल है। सो गाइस, इसके पहले मैंने आपको पढ़ा दिया था जो भी, आज हम यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं तो उसमें भी हम बात करने वाले हैं भारत की बेसिकली लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के बारे में बात करेंगे कि भारत का अक्षांश और देशांतर क्या है उसको समझेंगे, ठीक है। लॉन्गिट्यूड आपको पता है क्या है, जो नॉर्थ पोल से साउथ पोल को कनेक्ट करता है, जो उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की लाइनें जो आती हैं जो कनेक्ट करती है उनको हम लॉन्गिट्यूड बोलते हो। तो अगर आप भारत को देखते हो तो भारत को अगर आप देखते हो तो देखो ये रहा एक लाइन और ये रहा एक लाइन जो कि इसका लॉन्गिट्यूड बता रहा है। लॉन्गिट्यूड ऐसे ही नहीं आता है, मैंने आपको बताया था। तो अगर आप भारत का लॉन्गिट्यूड देखोगे, देशांतर देखोगे तो क्या है, तो sixty eight degree seven minute east longitude to ninety seven degree twenty five minute east. देखो ईस्ट क्यों बोला गया, लॉन्गिट्यूड तो है, समझ में आ रहा है क्योंकि लॉन्गिट्यूड हम ले रहे हैं, ठीक है। तो भारत का अगर हम लॉन्गिट्यूड देखेंगे तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेके संतावन डिग्री पच्चीस मिनट तक है। ये लॉन्गिट्यूड तो समझ में आया, ईस्ट क्यों लिखा हुआ, क्योंकि आपको मैंने बताया था कि देखो अर्थ को अगर आप देखते हो, मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था यहाँ पे, अगर आप मैप में देखोगे, देखो अगर आप इस मैप को भी देखते हो ना, चाहे आप इसको मत देखो, देखो अगर आप मैप को देखते हो तो ये रहा हमारा इक्वेटर और ये रहा हमारा प्राइम मेरिडियन, ठीक है। तो ये लॉन्गिट्यूड वाली लाइन है, ये लैटिट्यूड वाली लाइन है। लॉन्गिट्यूड ये जो है ये ये अर्थ को कैसे बांटती है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर पूर्वी गोलार्ध और वेस्टर्न हेमिस्फीयर पश्चिमी गोलार्ध में। ये हमारा इक्वेटर है, ये प्राइम मेरिडियन लाइन है जिसको कि आप प्रधान यमीयोत्तर बोलते हो, ठीक है। तो इक्वेटर बांटता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध और साउदर्न हेमिस्फीयर दक्षिणी गोलार्ध में, लेकिन प्राइम मेरिडियन बांटता है ईस्टर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर पूर्वी और पश्चिमी गोलार्ध में। और ये रहा हमारा इंडिया, सॉरी ये रहा हमारा इंडिया। तो इंडिया कहाँ है, इंडिया एक तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है और ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है, है कि नहीं। ये देखो लॉन्गिट्यूड इधर है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, तो ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है। तो जब भी आप लॉन्गिट्यूड के रेफरेंस से बात करोगे तो भारत उत्तरी उत्तरी तो इक्वेटर के हिसाब से है, पूर्वी गोलार्ध में लाई करता है, इसीलिए हमने वहां लिखा कि भारत का अगर आप लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट देखना चाहते हो तो अड़सठ डिग्री हमने यहाँ जो लिख रखा है ईस्ट इसलिए लिख रखा है क्योंकि वो पूर्वी गोलार्ध में स्थित है।
इसीलिए यहाँ पे ईस्ट लिखा हुआ है, क्योंकि लॉन्गिट्यूड जो है वो ईस्टर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में बांटता है, तो ये पूर्वी गोलार्ध में लाई करता है। तो अगर हम भारत के लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट की बात करें तो अड़सठ डिग्री सात मिनट ईस्ट टू संतावन डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट। ये लॉन्गिट्यूड इसका क्या है, ये इसका यहां से यहां तक आपको देखने को मिल जा रहा है। अब अगर आप ये दोनों को देखते हो कि अगर इंडिया का लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट जो देशांतर रेखाएं हैं, जो उसका लाइन है अड़सठ से सत्तानवे तक जा रहा है, तो डिफरेंस क्या है? यही मैंने पहला पॉइंट लिख रखा है कि difference between longitudinal extent of India from here to here is almost nearly equal to उनतीस डिग्री। लगभग दोनों लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट जो है भारत का, जो यहां से लेके यहां तक है, इसके बीच में आप देखोगे कि अड़सठ डिग्री सात मिनट और संतावन डिग्री पच्चीस मिनट के बीच में लगभग उनतीस डिग्री का डिफरेंस है। इसको आप नियरली तीस डिग्री भी मानते हो, ठीक है, तीस डिग्री का अंतर है। अब मैंने अभी आपको बताया है कि एक डिग्री एक डिग्री कवर करने में कितना समय लगता है। मैंने यहां बताया, देखो चार मिनट लगते हैं, लगते हैं ना। तो अगर मैं बोलूं कि इंडिया का लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट अड़सठ पॉइंट सात से लेकर सत्तानवे पॉइंट दो पाँच है और दोनों के बीच में लगभग तीस डिग्री का अंतर है, मतलब एक सौ बीस मिनट का डिफरेंस है। एक सौ बीस मिनट मतलब दो घंटे का डिफरेंस है। और आपको पता होगा कि लॉन्गिट्यूड लॉन्गिट्यूड जो है देशांतर रेखाओं का प्रयोग हम कहां करते हैं, हम टाइम के मेजरमेंट के लिए करते हैं। तो भाई आप समझ लो कि भारत में जो भारत की लॉन्गिट्यूडनल लाइंस है जो अड़सठ से सत्तानवे पॉइंट दो पाँच तक जा रही है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना, दो घंटे का डिफरेंस है। मतलब सूर्य सूर्य जब यहां उदय होता होगा और जब यहां उदय होता होगा तब दोनों के बीच में दो घंटे का डिफरेंस होता है। मतलब जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में टाइम हो रहा होगा और जो बाकी के इंडिया में टाइम हो रहा है, जैसे आपका नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट बोल लो, इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, टाइम गैप कितना, दो घंटे का। ये बस आपको भी समझ कर रख लेना, बाकी हम आगे आपको समझाते हैं। तो टाइम गैप दो घंटे का बनता है। लेकिन क्या ऐसा होता है कि घड़ियां अलग अलग समय बताती है? नहीं बताती है भारत में। आप देख रहे हो ना कि दोनों का लॉन्गिट्यूड में तीस डिग्री का अंतर है, एक डिग्री चार मिनट के लिए आता है तो तीस डिग्री एक सौ बीस मिनट के लिए जाएगा, दो घंटे का टाइम डिफरेंस होना चाहिए। लेकिन क्या भारत में घड़ियों का समय अलग अलग है? नहीं है ना। अभी यहां जो टाइम हो रहा होगा असम में भी वही टाइम हो रहा होगा, हो रहा होगा। ये ऐसा इसलिए है क्योंकि इंडिया जो है ना एक अपना समय मापक फॉलो करता है, that is called I S T, Indian standard timeline follow करता है, जो कितना है, जो कि साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे है। ये रहा हमारा इंडिया का स्टैंडर्ड टाइमलाइन जो बयासी and half degree east longitude जो आपको दिखा रहा है। क्योंकि इंडिया एक सिंगल टाइम जोन फॉलो करता है, इसलिए भारत में सभी जगह समय आपको एक ही देखने को मिलता है। अगर हम I S T की थोड़ी सी बात करते हैं तो I S T कहां से बात करता है, तो मैंने बताया था या तो आपको दे देगा मिर्जापुर नैनी, इलाहाबाद नैनी या मिर्जापुर यू पी, कुछ भी लिखा रहा है आप देख लेना। I S T establish कब किया गया? नाइनटीन फोर्टी सेवन में। I S T कब एस्टैब्लिश किया गया, इसकी स्थापना कब हुई? तो भाई नाइनटीन फोर्टी सेवन में। ये किन किन स्टेट से पास करती है? पांच स्टेट से पास करती है। अगर आप इधर से इधर देखोगे तो पांच स्टेट से पास करती है, जिसमें है यू पी, एम पी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। मैंने यहाँ सीक्वेंस दे रखा है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश नहीं होगा यार, ये आंध्र प्रदेश होगा, इसको ठीक करो, ये आंध्र प्रदेश होगा।
आंध्र प्रदेश की I S T जो है पांच जगह से क्रॉस करती है, भारत में पांच राज्यों को काटते हुए निकलती है। सबसे पहला है यू पी, उसके बाद है एम पी, उसके बाद है छत्तीसगढ़, उसके बाद है आपका उड़ीसा, पांचवा है आंध्र प्रदेश। और ये आपका ऑर्डर है टॉप टू बॉटम। तो हमने I S T, हम लोग इंडिया में I S T को फॉलो करते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइमलाइन, जिसको कि आप भारतीय मानक समय मापक बोलते हो, जो कितना हमने ले रखा है साढ़े बयासी डिग्री। इसीलिए भारत में सभी जगह एक ही समय देखने को मिलता है। एस्टैब्लिश उन्नीस सौ सैंतालीस में पास करता है इन पांच राज्यों से, मैंने बता ही दिया। और बेसिकली ये कट कहाँ करता है, तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को मैंने बताया था कहाँ काटता है, तो कोरिया डिस्ट्रिक्ट छत्तीसगढ़ में, वहां इसको कट करता है। ठीक है, ये बात हम समझ गए, आगे चलते हैं। देखो मैंने यहां फिर बताया लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया। अभी तक हमने लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट की बात करी जो कि अड़सठ पॉइंट सेवन से संतानवे पॉइंट पच्चीस है। अब हम लैटिट्यूड की बात करते हैं। तो आपको पता है कि अगर हम अर्थ को देखते हैं तो ये सारी लाइन लॉन्गिट्यूड वाली हो गई और ये जो लाइन होगी ये आपको लैटिट्यूड बताएगी। तो अगर हम भारत को देखते हैं तो भारत का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट मतलब ये, अभी हम क्या देखने वाले हैं, अगर ये भारत है तो हमने अभी लॉन्गिट्यूड तो देख लिया, अब हम लैटिट्यूडनल एक्सटेंट देखेंगे, यहां से लेके यहां तक देखेंगे कि भाई लैटिट्यूड क्या है। हमने लॉन्गिट्यूड की बात कर ली, अब हम लैटिट्यूड की बात करने वाले हैं। तो अगर आप लैटिट्यूड देखोगे भारत का, अगर आप भारत का लैटिट्यूड देखोगे तो भारत का लैटिट्यूड जो है वो eight degree four minute to thirty seven degree six minute तक है। और ये नॉर्थ लैटिट्यूड क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि भाई आप लैटिट्यूड देखते हो इक्वेटर के हिसाब से, इक्वेटर अर्थ को दो पार्टे बांटता है, नॉर्थ और साउथ में, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में। अब भारत उत्तरी गोलार्ध में है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, इसीलिए हमने यहाँ नॉर्थ लिखा है, ध्यान देना। ईस्ट का अपना इंपॉर्टेंस है, नॉर्थ का अपना इंपॉर्टेंस है। लेकिन जब हम यहाँ देख रहे हैं नीचे तो हमें दो चीजें दिख रही हैं। क्या क्या दिख रही है कि भाई एट डिग्री फोर मिनट और सिक्स डिग्री फोर मिनट दो दो क्यों दिया हुआ है, ये दो दो लैटिट्यूड क्यों दिया हुआ है। तो पहले जो बोलना उसको ध्यान देना। अगर आपसे बोले कि भारत का लैटिट्यूडनल लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट बताओ क्या है, तो भारत का लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतावन डिग्री पच्चीस मिनट तक का है ईस्ट लॉन्गिट्यूड। लेकिन जब लैटिट्यूड की बात करेगा तो eight degree four minute north latitude to thirty seven degree six minute north latitude है। लेकिन एक है six degree four minute north latitude, ये ऐसा क्यों है? अगर आपसे एग्जाम में प्रश्न एग्जामिनर पूछ ले कि भारत का भारत का जो एक्सट्रीम साउदर्न पॉइंट है, मेनलैंड का, मुख्य भूमि का एक्सट्रीम साउदर्न पॉइंट क्या है, मुख्य भूमि का अगर आपसे पूछ ले मेनलैंड का, तो वो हो जाएगा eight degree four minute north latitude, जो कि आपका है केप कोमोरिन, ठीक है, कन्याकुमारी, कहां है? तमिलनाडु में। तो अगर आपसे मुख्य भूमि का पूछ ले, मेनलैंड का पूछ ले कि भारत का जो सबसे दक्षिणी छोर है मुख्य भूमि का वो क्या है, उसका लैटिट्यूड क्या है, तो eight degree four minute north latitude है। यही आपका केप कोमोरिन, हम आगे बात करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि भारत का सबसे दक्षिणी छोर क्या है, सबसे एक्सट्रीम साउदर्न पॉइंट बिना मेनलैंड को लिए हुए, अगर आपसे सिर्फ पूछ ले, ध्यान देना, अगर आपसे पूछे कि भारत का मेनलैंड का एक्सट्रीम साउदर्न पॉइंट क्या है, कि भारत की मुख्य भूमि की सबसे दक्षिणी छोर क्या है मुख्य भूमि की, तब तो eight degree four minute north latitude होगा, वो होगा आपका केप कोमोरिन। केप कोमोरिन होगा जो कहां है? कन्याकुमारी में, और ये कहाँ है? तो आपका तमिलनाडु में, तमिलनाडु में। लेकिन अगर आपसे ऐसे ही पूछ ले कि भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है, तो वो है आपका इंदिरा पॉइंट, जिसका लैटिट्यूड क्या है, six degree four minute north, ठीक है, सिक्स डिग्री फोर मिनट उसका नॉर्दर्न लैटिट्यूड है। तो सबसे एक्सट्रीम पॉइंट अगर इंडिया का आपसे पूछे तो वो है इंदिरा पॉइंट। इसी को आप पैगमिलियन पॉइंट भी बोलते हो, इसी को आप पार्शन पॉइंट भी बोलते हो, या इसी को आप ला हेंचिंग भी बोलते हो। ये सब हम आगे चर्चा करेंगे। तो फिलहाल आपको दिख गया, देखो ये zero degree prime meridian line है, ये प्रधान यमोत्तर की लाइन है। अब ये मैंने बस आपको रेफरेंस में दिखाया है। तो अगर आपसे अब अब कोई पूछ ले कि भारत का लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड क्या है, तो लैटिट्यूड क्या है, तो अगर आपको मेनलैंड के हिसाब से पूछेगा तो eight degree four to thirty seven point six, ठीक है। अगर आपसे लॉन्गिट्यूड पूछेगा तो भाई सिंपल सा बात है, sixty eight degree seven minute to ninety seven degree twenty five minute. और अगर आपसे नॉर्मल पूछ ले कि भारत का साउदर्न एक्सट्रीमिटी पॉइंट कौन सा है, वो हो जाएगा इंदिरा पॉइंट, जो कि है six degree four minute north latitude पे, ठीक है। I hope this things will be clear, ये क्लियर होगा। अब इसी को मैंने यहाँ पे अच्छे से बता रखा है, इसको बस थोड़ा समझाता हूँ, आगे बढ़ता हूँ। अब देखो, हमने अभी बात करी थी कि भारत का लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड क्या है। हमने यहाँ अच्छे से दर्शा दिया है कि भारत का लॉन्गिट्यूड अड़सठ पॉइंट सेवन से ninety seven point two five है और लैटिट्यूड सैंतीस पॉइंट सिक्स, यहाँ एट पॉइंट फोर और यहाँ सिक्स पॉइंट फोर, कहने का मतलब छह डिग्री चार मिनट। अब मैंने यहाँ क्या देख क्या रखा है, मैंने ये दिया है कि देखो ये लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड तो आपको पता है, लेकिन भारत का चारों एक्सट्रीमिटी पॉइंट आपको पता है क्या? भारत का एक्सट्रीम नॉर्थ में क्या है, भारत का एक्सट्रीम साउथ में क्या है, भारत का एक्सट्रीम पूर्व में क्या है, भारत का एक्सट्रीम पश्चिम में क्या है, ये चीज मैंने आपको बता रखा है कि अगर आपसे कोई पूछ ले कि भारत का सबसे जो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है, उत्तरी छोर में सबसे आखिरी पॉइंट है, उसका नाम क्या है, वो है आपका इंदिरा कॉल। क्या है? इंदिरा कॉल। कोल क्या होता है? कोल एक पास होता है, माउंटेन पास, पहाड़ी दर्रा को बोलते हो। तो इंदिरा कॉल जो कहाँ है? लद्दाख में है। जो कहाँ है? लद्दाख में। और आपको पता होना चाहिए लद्दाख एक यूटी हो गया है, ठीक है। तो भारत का जो सबसे नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट, सबसे उत्तरी छोर की अगर हम बात करते हैं भारत की सबसे उत्तरी छोर की, तो वो क्या हो जाएगा? इंदिरा कोल हो जाएगा। अगर हम पश्चिमी छोर की बात करें तो वो कहाँ है? वो आपका है गुहार मोती। कहाँ है? गुजरात में है। तो गुहार मोती आपको याद रखना है, ये डायरेक्टली आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो उत्तरी छोर हो गया इंदिरा कोल जो कि लद्दाख में है, पश्चिमी छोर हो गया गुहार मोती जो कि आपके गुजरात में है। अगर आपसे पूर्वी छोर पूछ ले, पूर्वी छोर, ठीक है, या ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट आपसे पूछ ले, तो वो हो जाएगा आपका किबुथू। किबुथू कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। तो ये इसका ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट हो गया, ठीक है। अब फिर साउदर्न मोस्ट पॉइंट में आएंगे तो दो बातें बनती है। अगर आपसे पूछे कि मेनलैंड का अंतिम छोर कहाँ है, मेनलैंड मुख्य भूमि का अंतिम छोर, वो हो जाएगा केप कोमोरिन। कहाँ पे है? कन्याकुमारी तमिलनाडु में है, जिसका लैटिट्यूड क्या है? Eight degree four minute north. लेकिन अगर आपसे ऐसे ही पूछ ले कि भारत का अंतिम दक्षिणी छोर क्या है, तो वो हो जाए आपका हो जाएगा आपका इंदिरा पॉइंट। क्या हो जाएगा? इंदिरा पॉइंट, जिसका जिसका लैटिट्यूड क्या है? Six degree four minute north latitude है। इंदिरा पॉइंट कहाँ सिचुएटेड है? ग्रेट निकोबार आइलैंड पे सिचुएटेड है। इसके और क्या क्या नाम है? तो इंदिरा पॉइंट को बोला जाता है Indira point, Pygmalion point, Parson point, और एक नाम है ला हिन, ला हिंचिंग, ला हेंचिंग, इसको भी आप याद कर लो।
ये सारे इंदिरा पॉइंट के ही नाम है। I hope चीजें क्लियर हो गई। भारत के सबसे पूर्व में क्या है? किबिथू है कहाँ? अरुणाचल प्रदेश। पश्चिम में क्या है? गुहार मोती है कहाँ? गुजरात। सबसे नॉर्थ में क्या है? इंदिरा कोल। कोल मतलब होता है, कोल मतलब क्या होता है? दर्रा, ठीक है भाई। कोल क्या है? एक माउंटेन पास को बोलते हो, उसको आप पहाड़ी दर्रा ही बोलते हो। ये है कहाँ? लद्दाख में है। अगर आपसे साउथ में जाकर पूछे कि मेनलैंड की सबसे आखिरी पॉइंट, भारत के दक्षिण में मेनलैंड का पॉइंट केप कोमोरिन है, कहाँ है? कन्याकुमारी, तमिलनाडु। और अगर आपसे ऐसे ही पूछ ले कि भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है, that is Indira point. कहाँ सिचुएटेड है? ग्रेट निकोबार में। नाम क्या क्या है? Parson point, Pygmalion point, Indira point और लाहेंचिंग, ये चारों उसके नाम है, ठीक है। अब एक चीज और समझो, यहाँ यहाँ देखो केप लिखा हुआ है, केप, केप क्या, केप का मतलब क्या होता है? केप का मतलब होता है a protrusion of mainland toward sea. जब समुद्र के तरफ एक मुख्य भूमि का फैलाव आपको देखने को मिलेगा, जैसे मान लो ये समुद्र हो गया, ठीक है, अब मुख्य भूमि इसके ऊपर ऐसे फैला फैला हुआ है। कैप, कैप देखे हो ना आप, कैप कैसा होता है? आप पहनोगे तो ऐसे निकला हुआ रहता है, इसी को आप कैप बोलते हो, ठीक है। Protrusion of mainland towards sea, समुद्र की तरफ जब मुख्य भूमि बाहर निकली रहती है उसी को आप कैप बोलते हो, that is called Cape Comorin, ठीक है। एकदम याद रखना, ये चारों इंपॉर्टेंट है, इंदिरा कोल, गुहार मोती, किबिथू, आपका केप कोमोरिन और इंदिरा पॉइंट, ये सब आपको याद रखना है, ठीक है, कि नॉर्थ साउथ में क्या क्या है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इसी को मैंने एक मैप के थ्रू दिखाया और यहाँ पे हम थोड़ी सी बात भी करने वाले हैं। तो जो कि मैंने आपको बताया कि भारत का नॉर्थ में क्या है, इंदिरा कॉल, लैटिट्यूड क्या है थर्टी सेवन पॉइंट सिक्स, साउथ में क्या है, एक तो आपका इंदिरा पॉइंट हो जाएगा जो सिक्स डिग्री फोर मिनट पे है, और दूसरा आपका केप कोमोरिन हो जाएगा जो एट डिग्री फोर मिनट पे है, ठीक है। अगर हम वेस्ट की बात करते हैं गुहार मोती सिक्सटी एट पॉइंट सेवन, अगर हम ईस्ट की बात करते हैं तो किबुथी अरुणाचल प्रदेश में ninety seven point two five पे। अब अगर हम बात करें कि भारत का northern north to south total distance कितना है, तो वो कितना है आपको, वो टोटल है आपका बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। और अगर हम बात करें कि भारत को पूर्व से पश्चिम तक की टोटल दूरी कितनी है भाई, तो ये उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं कि भारत का उत्तर से लेकर दक्षिण तक की टोटल दूरी कितनी है, तो बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर, तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर है। अब पूर्व से पश्चिम तक की टोटल दूरी कितनी है, तो उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है, ठीक है। ये बात आप समझ गए। मैंने बता ही दिया था कि भारत का टोटल एरिया कितना है, लगभग बत्तीस लाख स्क्वायर किलोमीटर के आसपास मैंने बताया था आप लोग को। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की हमने बात करी ही थी, कितने जगह से पास करता है भाई, तो टोटल ये आठ स्टेट से पास करता है। मैंने बताया था आपको गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, मैंने वो भी चीज आपको बता रखी थी। अब इसमें हम एक चीज और डिस्कस करने वाले हैं, ध्यान समझना। भारत की अगर आप लंबाई देख रहे हो उत्तर से दक्षिण तक ये बत्तीस सौ चौदह है, लेकिन पूर्व से पश्चिम तक उनतीस सौ तैंतीस है। ऐसा क्यों है, जबकि दोनों के लॉन्गिट्यूड में लगभग आप देखोगे डिफरेंस कितना है, तो भाई तीस डिग्री का ही डिफरेंस है। ध्यान देना, इसको समझो।
ये भारत का ये रहा, देखो नॉर्थ से साउथ मेनलैंड की हम बात कर रहे हैं, मुख्य भूमि की बात कर रहे हैं, इन दोनों के बीच में देखो ये सैंतीस पॉइंट सिक्स है, ये आठ पॉइंट फोर है, लगभग तीस डिग्री का डिफरेंस है लैटिट्यूड में। अगर हम लॉन्गिट्यूड की बात करते हैं यहां से यहां तक, तो इसमें भी लगभग आपको तीस डिग्री का डिफरेंस है। तो भाई ये तीस डिग्री के डिफरेंस जब लमसम है तो ये दूरी में इतनी डिफरेंस क्यों आ गई? ये उनतीस सौ तैंतीस है, बत्तीस सौ चौदह है, देख रहे हो काफी डिफरेंस है दोनों के बीच में। क्यों ऐसा डिफरेंस है, इसका एक पॉइंट समझ लो जिसको हम आगे बताने भी वाले हैं। देखो आमतौर पे क्या होता है कि अगर आपने लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को ध्यान से समझा है, जो मैंने बताई थी आपको, थोड़ा समझते हैं, मैं मैंने बताया था आप लोग को। अगर आप लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड की बात करते हो, देखो ये जो रेड वाली लाइनें देख रहे हो ये लैटिट्यूड है। मैंने बोला था कि लैटिट्यूड के बीच का डिस्टेंस जो है ना, ये जो डिस्टेंस है इन दोनों के बीच का, ये ये दो लैटिट्यूड के बीच का, ये ये दो लैटिट्यूड के बीच का, इन सब के बीच में डिस्टेंस सेम होता है। मैंने ये बोला था कितना होता है, एक सौ ग्यारह किलो एक सौ ग्यारह पॉइंट वन किलोमीटर एग्जैक्टली होता है। लेकिन आप जब लॉन्गिट्यूड की बात करो, देशांतर रेखाओं की बात करो, ध्यान देना, आप जब देशांतर रेखाओं की बात कर रहे हो, यहां देखो ये दोनों देशांतर रेखाओं को देखो, एक तो इसको देखो जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं और एक इसको देखो। देखो जब ये दो ये दो लॉन्गिट्यूडनल रेखाओं की बात मैं कर रहा हूं, जब देशांतर रेखाओं की बात कर रहा हूं, देखो यहां पे इसके बीच में ज्यादा गैप है, लेकिन ये गैप धीरे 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 पोल पे जाके खत्म हो जा रहा है। हो जा रहा है कि नहीं हो जा रहा है भाई? लॉन्गिट्यूडनल लाइंस ऐसी ही होती है ना, ध्यान दो। तो लॉन्गिट्यूडनल लाइन में आप देखोगे कि भाई यहां पर गैप ज्यादा है, इक्वेटर के पास सबसे ज्यादा गैप है, और धीरे धीरे ये गैप जो है कम होता जाता है, कम होता जाता है, पोल पे जाके, ये पोल है आपका जिसको कि आप ध्रुव बोलते हो, यहां पे जाके गैप जो है एकदम सट जाता है इन लोग। तो लॉन्गिट्यूड का डिस्टेंस टुवर्ड्स पोल घटता है। जब लॉन्गिट्यूड जो जब देशांतर रेखाएं ध्रुव की तरफ बढ़ती हैं, पोल की तरफ बढ़ेंगी, तो उनके बीच की दूरी घटती है। लेकिन लैटिट्यूड के केस में अगर हम लैटिट्यूड की बात करते हैं, जैसे देखो ये दो लैटिट्यूड हो गया, इन लोग के बीच में हमेशा जो डिस्टेंस है वो सेम रहता है। यही रीजन है, यही रीजन है कि आपका, यही रीजन है कि इन दोनों के बीच में ये बत्तीस सौ चौदह है, ये उनतीस सौ तैंतीस है, जबकि दोनों के बीच में तीस डिग्री का डिफरेंस है, क्योंकि जो लैटिट्यूड होते हैं उनके बीच में जो दूरी होती है वो हमेशा सेम होती है। अक्षांशीय रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा सेम होती है, लेकिन देशांतर रेखाओं की जो दूरी है वो पोल की तरफ जैसे जैसे हम बढ़ते हैं वैसे घटती जाती है। तो एक पॉइंट हो गया। एक पॉइंट और यहाँ पे याद करो जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि अगर हम इंडिया के कोस्टलाइन की बात करें कि इंडिया का कोस्टलाइन कितना बड़ा है, तो इकसठ सौ किलोमीटर का कोस्टलाइन है इसका। अगर हम तटीय क्षेत्र की बात करें, भारत का तटीय क्षेत्र कितना है, आप देख लो तटीय क्षेत्र ये हो गया आपका, ये तटीय क्षेत्र हो गया इसका। तो भारत के अगर हम तटीय क्षेत्र की बात करते हैं तो वो कितना है, वो इकसठ सौ किलोमीटर का है। लेकिन अगर हम इस कोस्टलाइन को, और आपको इसको पता है कि इंडिया को इसके अलावा इधर भी तो है, अंडमान निकोबार है, इधर लक्षद्वीप है, अरब सागर में लक्षद्वीप भी है, और अंडमान निकोबार आपका बंगाली खाड़ी में, तो अगर इन सबको भी मिला देते हैं टोटल, फिर हम बोलते हैं कि टोटल तटीय क्षेत्र टोटल कितना है, वो हो जाएगा पचहत्तर सौ सोलह। कितना हो जाएगा? पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर।
ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि इंडिया कोस्ट लाइन कितना बड़ा है विदाउट इंक्लूडिंग ऑल आइलैंड, ठीक है, तो ये हो जाएगा इकसठ सौ किलोमीटर का। और अगर टोटल आपसे पूछ लिया कि what is the total coast line length of India, that is seventy five hundred sixteen kilometre, ठीक है। उसी तरह से अगर आपको मेनलैंड बाउंड्री की बात करें, मेनलैंड बाउंड्री की बात करें तो वो आपका हो जाएगा पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। कितना? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। अब मेनलैंड बाउंड्री कहाँ हो जाएगा भाई? ये वाली देख रहे हो, ये मेनलैंड बाउंड्री तो है, दिख रहा है मैं क्या बता रहा हूं। ये टोटल हो जाएगा आपका पंद्रह सौ पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर, तो इसको आप याद रखोगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो जो बातें करी कि भाई भारत पूर्व से पश्चिम में कितनी लंबी है, उनतीस सौ तैंतीस, उत्तर से दक्षिण बत्तीस सौ चौदह। डिफरेंस क्यों है? क्योंकि देशांतर रेखाएं जो हैं आपस में पोल पे जाके सिमटती हैं तो दूरी घटती है, लेकिन जो देशांतर जो अक्षांशीय रेखा है उसके बीच में दूरी चेंज नहीं होती है। इसके अलावा मैंने बात किया कि India coast line, mainland coast line कितना है, अगर आपसे पूछे मुख्य भूमि का तटीय क्षेत्र कितना है तो भाई इकसठ सौ किलोमीटर, लेकिन अगर बोले कि सबको मिलाकर तब हो जाएगा पचहत्तर सौ सोलह। और मेनलैंड बाउंड्री कितनी है उसकी? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर का, ठीक है। अब हम यहां से स्टार्ट करते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया बहुत सारी चीजों, बस उसका ही चर्चा करते चलेंगे और सीधे हम यहां से एंटर करने वाले हैं, आगे हिमालय की तरफ बढ़ने वाले हैं कि हिमालय का ओरिजिन कैसे हुआ, फिर हम हिमालय का डिविजन देखने वाले हैं, क्या क्या डिविजन हुए, ठीक है। अब यहाँ देखो मैंने लिख रखा है कि the mainland of India extend from Kashmir in the north to Kanyakumari in the south and and Arunachal Pradesh in the east to Gujarat in the west. आपको पता है कि भाई भारत जो है ऊपर से नीचे तक, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक फैला हुआ नॉर्थ से साउथ में, और ईस्ट टू वेस्ट में गुजरात से लेकर आपको अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ, ये मैंने बता ही दिया आपको। फिर लिखा है कि और southern boundary extend up to six degree forty five minute north latitude in the Bay of Bengal. लेकिन अगर हम बोले कि इसकी साउदर्न बाउंड्री की बात करते हैं, अगर हम इसके एकदम दक्षिणी छोर की बात करते हैं तो आपको पता है दक्षिणी छोर अगर हम आपसे ऐसे ही पूछे कि एकदम एक्सट्रीम दक्षिणी छोर कौन सा है तो इंदिरा पॉइंट है। इंदिरा पॉइंट कहाँ है? ग्रेट निकोबार आइलैंड में। वो कहाँ है? तो आपका बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में स्थित है, जिसका लैटिट्यूड क्या है तो सिक्स डिग्री फोर मिनट मैंने आपको बताया ही था, यहाँ फोर फाइव लिखा हुआ है, ठीक है, नॉर्थ लैटिट्यूड, ठीक है। फिर आपको लैटिट्यूडनल एक्सटेंट जो बताया वही लिखा है कि India extend from eight degree four minute north north to thirty seven degree six minute north latitude and sixty eight degree seven minute east to ninety seven point two five ninety seven degree twenty five minute east longitude. तो ये आपका लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड जो मैंने आपको बताया है कि भारत आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट तक और अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में फैला हुआ है। फिर दिया आपको the southern most point for India is Indira point, और ये मैंने आपको बता दिया अगर एक्सट्रीम साउदर्न पॉइंट बोलेगा तो वो आपको इंदिरा पॉइंट है। इसी को आप Pygmalion point, Parson point, La Hinching भी कहते हो, जो कि ग्रेट निकोबार आइलैंड में सिचुएटेड है। एकदम याद रखना, ग्रेट निकोबार में है, याद रखना, ये भी प्रश्न पूछा गया, ठीक है।
फिर लिखा हुआ the point was formerly known as, अब इंदिरा पॉइंट के बारे में लिखा हुआ कि the point was formerly known as Pygmalion point and Parson point, के भाई ये जो इंदिरा पॉइंट है, इन ये जो बिंदु है, इसी को आप पहले पिग्मेलियन पॉइंट या पार्सन पॉइंट भी कहते थे, जो ग्रेट निकोबार द्वीप पे स्थित है, ठीक है। आगे लिखा हुआ है however the southern most point on the mainland is eight degree four minute north as shown in the map beside. लेकिन अगर आप मुख्य भूमि की बात करते हो और उसकी दक्षिणी बिंदु की अगर आप बात करते हैं तो वो हो जाएगा आपका केप कोमोरिन, जो कि कन्याकुमारी में है, जो कि तमिलनाडु में है, जिसका लैटिट्यूड क्या है एट डिग्री फोर मिनट, मैंने आपको बता रखा है नॉर्थ लैटिट्यूड। ये जो चर्चा हुई है कि यही चर्चा है जो हम आपको दिखा रहे हैं कि अगर आप मुख्य बिंदु आपसे पूछे कि सबसे दक्षिणी बिंदु मुख्य भूमि का, तो वो केप कोमोरिन, अगर ऐसे ही पूछ ले तो इंदिरा पॉइंट। इससे बहुत चर्चा हो गई, आपको चीजें याद हो जानी चाहिए। आगे लिख रखा है कि the latitudinal longitudinal extent of India रफली अबाउट थर्टी डिग्री। मैंने चर्चा किया है कि लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल जो अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है, इसके बीच में तीस डिग्री का अंतर बनता है, लेकिन बनने के बावजूद भी the actual distance measured from north to south, अगर आप दूरी तय करेंगे उत्तर से दक्षिण की तरफ जो बत्तीस सौ चौदह आ रही है, और अगर आप पूर्व से पश्चिम की तरफ जाएंगे तो उनतीस सौ तैंतीस आ रही है। अब आगे बताएगा ये जो पॉइंट मैंने लिख रखा कि ये दूरी चेंज क्यों है, तो ये लिखा हुआ कि the difference is based on the fact that the distance between the two longitude decreases towards the pole whereas the distance between two latitude remains the same everywhere. तो मैंने यही बोला कि अगर आप उत्तर से दक्षिण की तरफ जाते हो और पूरब से पश्चिम की तरफ जाते हो तो भारत का ये जो बत्तीस सौ चौदह और उनतीस सौ तैंतीस है किलोमीटर जो आपको दिख रहा है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस इसलिए है क्योंकि आपका जो लॉन्गिट्यूडनल रेखाएं हैं वो पोल की तरफ जाते हैं तो उनकी दूरी कम होती है आपस में, लेकिन जो अक्षांशीय रेखाएं हैं, लैटिट्यूड्स हैं, उनके बीच में डिफरेंस हमेशा सेम होता है। डिस्टेंस का जो डिफरेंस होता है ना हमेशा सेम होता है, ठीक है। ये बातें मैंने बता दी। आगे देखो, the southern part of the country lies within the tropics and the northern part lies in the sub tropical zone और the warm temperate zone. देखो ये इसको समझते हैं कि जो भारत का देश का दक्षिणी भाग है वो विद इन the tropics लाई करता है, मतलब उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में लाई करता है, लेकिन जो उसका उत्तरी भाग है उपोष्ण कटिबंध, जिसको कि आप बोलते हैं सब ट्रॉपिक्स बोलते हो, ठीक है, कि क्षेत्र में लाई करता है। ये ऐसा क्यों बोल रहा है कि the southern part of the country lies within the tropics. देखो ये देखो, ये रहा tropics of Cancer, tropic of Cancer, कर्क रेखा। तो भाई बोल रहा है कि नॉर्दर्न पार्ट जो है विद इन the tropics है, तो जो ट्रॉपिक, ये देखो ये क्या है, कर्क रेखा है, कर्क रेखा है, जिसको कि आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हो, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हो। तो ये बोल रहा है कि जो इसका ये रहा इसका साउथ, ये रहा इसका नॉर्दर्न पार्ट और ये रहा इसका साउदर्न पार्ट, ठीक है। तो अब बोल रहा है पॉइंट क्या हमारे पास, तो ये रहा इसका नॉर्दर्न पार्ट, ये रहा इसका साउदर्न पार्ट। तो अब बोल क्या रहा है, अब बोल रहा है कि जो इसका साउदर्न पार्ट है वो ट्रॉपिक्स के अंदर है, ठीक है। तो भाई देखो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे जो है इसका साउदर्न पार्ट है, इसीलिए ये विद इन ट्रॉपिक्स लाई करता है। और इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर है, इसको आप सब ट्रॉपिकल जोन बोलते हो, इसको आप सब ट्रॉपिकल जोन बोलते हो। तो जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे वाले पार्ट है उसको आप ट्रॉपिकल जोन बोलते हो, ट्रॉपिकल जोन। और जो ऊपर वाला पार्ट है उसको आप सब ट्रॉपिकल जोन बोलते हो। इसीलिए बोल रहा है कि जो देश का दक्षिणी हिस्सा है वो ट्रॉपिक्स के अंदर आता है, मतलब ट्रॉपिकल जोन के अंदर आता है, जिसको कि आप क्या बोलते हो, यहां मैंने लिख रखा है कि इसको आप क्या बोलते हो कि भाई ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। लेकिन जब आप इसके उत्तरी भाग की बात करोगे तो वो आ जाएगा उपोष्ण कटिबंध के अंदर। कहने का मतलब है कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे आता है उसको आप ट्रॉपिकल जोन जोन बोलते हो, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र बोलते हो। और जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर आएगा उसको आप सब ट्रॉपिक्स बोलते हो, सब ट्रॉपिकल जोन बोलते हो, उपोष्ण कटिबंध क्षेत्र बोलते हो, ठीक है। ये ये बता रहा था क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के हिसाब से हम इसको बांटते हैं। ट्रॉपिक के नीचे है तो ट्रॉपिकल है, उसके ऊपर है तो सब ट्रॉपिकल है। That's very simple, ठीक है। आगे बोला है कि this location is responsible for large variation in land forms, climate, soil types and natural vegetation in the country. अब बोल रहा है कि भाई भारत का कुछ पार्ट जो है ट्रॉपिकल जोन में है, कुछ सब ट्रॉपिकल जोन में है, कुछ जो है आपका उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आते हैं, कुछ उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आते हैं। इस रीजन से भारत में आपको बहुत सारे बहुत सारे ये लिखा है ना कि this location this location is responsible for large variation in the land forms, climate, soil type और नेचुरल वेजिटेशन कि भाई ये इसका जो अवस्था है जो ट्रॉपिक्स के नीचे और ऊपर लाई करता है, भारत का आधा पार्ट नीचे आधा पार्ट ऊपर, इस कारण से आपको बहुत सारी विविधता भारत में देखने को मिल जाएगी। वो चाहे आप लैंडफॉर्म्स में देखो, क्लाइमेट जलवायु में देख लो, सॉइल टाइप मिट्टी में देख लो, या नेचुरल वेजिटेशन वनस्पति में देख लो। तो भाई इस अवस्था, ये जो लोकेशन है इंडिया का कि half part is lying within the tropics, half part is lying above the tropics, just because of this location it makes India very, मतलब there there will be a huge variation in everything you are going to see, whether it is landform, whether it is climate, whether it is soil, whether it is natural vegetation. तो भाई ये स्थिति देश की भूमि रूपों, जलवायु, मिट्टी के प्रकार और प्रकृति वनस्पतियों में अलग अलग वेरिएशन आपको प्रदान करता है। ये ऐसा इसलिए क्योंकि भारत का लोकेशन ऐसा है, ठीक है, क्योंकि स्थिति ऐसी है भारत की। अब हम देखने वाले कि longitudinal extent and its application के अगर देशांतर सीमा और उसका प्रभाव क्या हम वो देखने वाले हैं। तो हमने आपको अभी बात करी थी कि भाई भारत का अगर लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट आप देखोगे तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक लाई करता है भाई। तो ये टोटल वेस्ट टू ईस्ट तक जो लाई करता है, इन दोनों के बीच में लगभग तीस डिग्री का डिफरेंस है। और मैंने बताया था एक डिग्री कवर करने में चार मिनट लगता है, तो तीस डिग्री कवर करने में आपको दो घंटे का समय जाएगा। तो उस स्थिति से आप देखोगे तो यही पॉइंट यहाँ लिख रखा है कि अगर आप लॉन्गिट्यूड के वैल्यू को देखते हो, from the value of longitude, अगर आप देशांतर भारत का तो लॉन्गिट्यूड अगर आप उसको देखते हो तो आपको दिखेगा कि it is quite discernible that there is a variation of nearly thirty degree which causes a time difference of nearly two hours between the easternmost and westernmost part of the of our country। ये बोल रहा है कि अगर आप लॉन्गिट्यूड को अगर ध्यान से देखते हो तो उससे आपको क्या दिखता है, उससे आपको ये दिखता है कि भाई ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट जो है भारत का और जो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है उसके बीच में तीस डिग्री का अंतर है, मतलब दो घंटे का टाइम गैप क्रिएट होता है। लेकिन अगर ऐसा है तो ये पॉइंट को पहले समझते हैं, फिर हम एक्सप्लेन करते हैं। ऐसा है तो लिखा है कि while the sun rises in the north eastern state about two hour earlier as compare to Jaisalmer, the watches in Dibrugarh, Imphal in the east and Jaisalmer, Bhopal और Chennai in the other part of India so the same time. ये आपको बोलना चाह रहा है कि अगर हम लॉन्गिट्यूड को ध्यान से देखेंगे तो अड़सठ पॉइंट सेवन और नाइन्टी सेवन पॉइंट टू फाइव है। तो अगर हम इन दोनों को ध्यान से देखें कि ईस्ट और वेस्ट में तीस डिग्री का अंतर और तीस डिग्री का अंतर है तो इन लोगों के बीच में दो घंटे का टाइम गैप होना चाहिए। लेकिन क्यों घड़िया जो है इम्फाल में, डिब्रूगढ़ में, जैसलमेर में, चेन्नई में, बाकी सभी part part of India, Bharat के सभी भाग्यों में भागों में सेम समय क्यों दिखाता है? ये इसलिए दिखाता है क्योंकि इंडिया ने एक सिंगल टाइम जोन फॉलो करा है, मैंने आपको बता दिया, जो कि है साढ़े बयासी डिग्री का। ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री का। आपको पता है पूरा विश्व में सबसे जल्दी सनराइज कहाँ होता है? सबसे जल्दी सनराइज होता है जापान में। कहाँ होता है? जापान में। अर्ली सनराइज, सबसे अर्ली सनराइज, सबसे जल्दी पूरा विश्व में सूर्य कहाँ उगता है? जापान में। और सबसे लेट कहाँ उगता है? तो यू एस ए में। सबसे लेट कहाँ उगता है? यू एस ए में। याद रखना ये अर्ली, सबसे जल्दी, सबसे जल्दी सूर्य कहाँ उदय होता है भाई? तो जापान में। और सबसे लेट कहाँ होता है भाई? तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में। तो ये पॉइंट बता रहा है कि देखो हमने एक सिंगल टाइम जोन फॉलो किया जिसको आप I S T बोलते हो, जो कितना है साढ़े बयासी डिग्री का है। इसीलिए ईस्ट वेस्ट और ईस्ट में दो घंटे का दो घंटे का डिफरेंस होने के बावजूद भी सारी घड़ियां एक समय दिखाती है, क्योंकि हमने एक सिंगल टाइम जोन फॉलो कर रखा है। इसी में आप देखोगे आगे एक कॉन्सेप्ट आएगा डे लाइट सेविंग का concept, day light saving concept. बहुत सारे ऐसे विश्व में बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं जो day light saving concept follow करते हैं। जैसे रशिया देखो काफी बड़ा है, रशिया का अगर आप लॉन्गिट्यूड देखोगे ना तो यहां से वहां तक में बहुत डिफरेंस दिख जाएगा आपको। इंडिया तो रशिया ना पांच छह टाइम जोन फॉलो करता है, जैसे इंडिया एक सिंगल टाइम जोन फॉलो करता है ना, लेकिन वहां रशिया में आपको पांच छह तरह के टाइम जोन फॉलो होते हैं। वहां डे लाइट सेविंग कॉन्सेप्ट है। देखो हो क्या रहा है ना, बात समझो। अब अरुणाचल प्रदेश में सूर्य जल्दी उग गया और यहां दो घंटे लेट से उग रहा है, तो इन लोग भी हो ये रहा है, कुछ बातें को बोले समझना। देखो ये हम लोग एक सिंगल टाइम जोन फॉलो कर तो रहे हैं, लेकिन ये नॉर्थ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो है ना, इनको दिक्कत होता है। इनके यहाँ दिन जल्दी शुरू होता है, रात जल्दी आ जाती है। और भाई जो मुख्य तौर पे आपका दिल्ली है, जहां कार्यक्रम सब चलता है, जहां से सब कुछ कंट्रोल होता है, आपको पता है दिल्ली जो है राजधानी है, वहां सारी चीजें कंट्रोल होती है बाकी स्टेट।
तो भाई इनके और इनके बीच में डिफरेंस आ जाता है, इनका वर्किंग और इनका वर्किंग में डिफरेंस है। तो इसलिए इंडिया में भी दो टाइम जोन की मांग की जा रही है कि भाई ज़्यादा टाइम का डिफरेंस ना हो, इसलिए दो टाइम जोन की मांग की जा रही है। लेकिन इस बारे में आप, आप खुद से देख लेना, मैं बस आपको बता रहा हूँ, उसकी चर्चा भी हम नहीं करेंगे। और दो चीज़ ध्यान रखना, खुद से आप लोग देखो, जब आप स्टेट पीसीएस की तैयारी करो तो बहुत सारी चीज़ों आपको आपको जो है खुद से निकालनी चाहिए। तो आप दो चीज़ ध्यान देना, मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो आप लोग पढ़ लेना डे लाइट सेविंग कॉन्सेप्ट के बारे में, डे लाइट सेविंग कॉन्सेप्ट क्या है ये आप लोग खुद से देखोगे गूगल करके, और देखोगे इंडिया में दूसरा टाइम जोन के भी डिमांड किया जा रहा है। ठीक है, सिंगल टाइम जोन तो हम फॉलो कर रहे हैं, लेकिन एक दूसरे टाइम जोन की भी मांग की जा रही है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट स्टेट को अभी भी दिक्कत होता है टाइम के हिसाब से। ठीक है, तो ये दो चीजें आप देखोगे, another time zone, another time zone जो डिमांड हो रहा है। ठीक है, तो यही मैंने यहाँ लिख रखा था कि भाई हम सिंगल टाइम जोन फॉलो करते हैं, इसलिए हम लोग को सारी घड़ियां जो है एक जैसे समय बताती है। और अर्ली सनराइज कहाँ है? जापान में। सबसे लेट कहाँ है? यू एस ए में। चलिए आगे देखते हैं। अब हम आते हैं एग्जैक्टली साइज पे, भारत के साइज पे। मैंने आपको पहले बता ही दिया था कि भारत का एरिया कितना है, रैंक के हिसाब से भारत कहाँ लाई करता है, ये सब हमने बात करी थी। फिर हम थोड़ा सा उसको रिपीट कर रहे हैं कि India with its area of three point two million three point two eight million square kilometre rank sorry India with its area of three point two eight million square kilometre accounts for, मैंने बोला था कि भारत का टोटल कुल क्षेत्रफल लगभग बत्तीस लाख आठ सौ किलोमीटर के आसपास है। वो भारत का कितना, विश्व का कितना परसेंट है? तो टू पॉइंट फोर परसेंट है, टू पॉइंट फोर परसेंट है। और इससे भारत दुनिया का कौन सा बड़ा देश बनता है? सातवां बड़ा देश बनता है। मैंने आपको बताया था, एरिया के हिसाब से मैंने आपको बता दिया था। अब आगे बात बोल रहा है कि the size of India has endowed her with great physical diversity, कि जो भारत का आकार है ना, इसने इसे बहुत सारी विविधता प्रदान की है। ठीक है, जैसे लिखा हुआ है कि लॉफ्टी माउंटेन इन नॉर्थ, आपको उत्तर में बड़े बड़े पहाड़ देखने को मिल जाएंगे। Large river such as Ganga, Brahmaputra, Mahanadi, Krishna, Godavari and Kaveri, आपको बहुत सारी नदियां यहाँ देखने को मिल जाती है। Green forested hills in northern, northern eastern and south India, आपको बहुत सारे पहाड़ी आपको नॉर्थ ईस्टर्न हिल में भी देखने को मिल जाएंगे, साउदर्न पार्ट में भी देखने को मिल जाएगा। और the vast sandy expanse of Marusthali, आपको बहुत सारे बड़े रेगिस्तान वाले हिस्से भी देखने को मिल जाते हैं। तो ये बस बता रहे हैं कि भारत का आकार इतना बड़ा है। भारत का आकार कितना है? लगभग बत्तीस three point two eight million square kilometre, बत्तीस लाख आठ सौ के आसपास मैंने बताया था आपको, जो कि विश्व का टू पॉइंट फोर परसेंट है, जो इसको विश्व में सातवां स्थान देता है क्षेत्रफल के हिसाब से। और इतना बड़ा साइज है, उसका जो Location है, मैंने बताया ना ट्रॉपिक्स के अंदर, ट्रॉपिक के ऊपर, इन सब चीज़ों की वजह से आपको भारत का साइज अगर आप देखोगे तो इसमें आपको बहुत सारी विविधता देखने को मिलती है, जिसमें आपको उत्तर में बहुत सारे पहाड़ देखने को मिलते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न में भी पहाड़ देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारी नदियां देखने को मिलेंगे, फॉरेस्टेड हिल्स देखने को मिलेंगे, प्लेटू पठार भी देखने को आपको मिल जाते हैं जगह जगह पे, और डेजर्ट मरुस्थल भी देखने को आपको मिल जाता है। ठीक है, तो अभी हमने जो बात करी कि भाई आपको उत्तर में आपको पर्वत देखने को मिल जा रहा है, तो ये सब चीज़ों की चर्चा भी हम करेंगे। इसमें आपको मैंने रखा आपको बाद में बताने के लिए। नॉर्मली आप समझ सकते हो कि हमको उत्तर में हिमालय देखने को मिल जाता है, यहाँ आपको नॉर्दर्न प्लेन्स देखने को मिल जाते हैं, भारत के जो क्या कहते हैं इंडो गंगेटिक प्लेन्स, उत्तर भारत के मैदान देखने को मिल जाता है, ये पेनिनसुला है इसका, यहाँ आपको दक्कन का पठार मिल जाता है, यहाँ आपको नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स है, पूर्वांचल जिसको बोलते हैं, वो सब देखने को मिल जाता है। बहुत सारी नदियाँ हैं, जैसे आपको गंगा हो गई, यमुना हो गई, महानदी हो गया, कावेरी, कृष्णा, ये सब बहुत कुछ आपको देखने को मिल जाता है। और भारत का आकार भी इतना बड़ा है। लेकिन उसमें से एक चीज ध्यान देना, ये जो पॉइंट में लिखा है कि the great geographical entity known as the Indian subcontinent, अगर हम भारत, ये जो ग्रेट ज्योग्राफिकल एंटिटी है, अगर हम भारत भारतीय उपमहाद्वीप की बात करते हैं, तो भारतीय अगर हम उपमहाद्वीप की बात करते हैं तो उसमें हमें क्या, वो जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है वो क्या क्या से मिलकर बना है, आखिर किस पोर्शन को हमने भारतीय महाद्वीप का नाम दिया, तो ये बताया है the great geographical entity known as the Indian subcontinent consist of Himalaya in the north. तो ये जो भारतीय उपमहाद्वीप आप बोलते हो ना, उसके उत्तर में क्या है, हिमालय है। हिंदू कुश एंड सुलेमान रेंज है उसके नॉर्थ वेस्ट साइड में, उत्तर पश्चिमी वाले भाग में। पूर्वांचल हिल्स है आपके नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूर्व वाले हिस्से में हिस्से में कौन है, पूर्वांचल हिल्स, ठीक है। और the large expanse of the Indian Ocean in the south, और दक्षिण में क्या है कि भाई दक्षिण में हिंद महासागर का विस्तार आपको देखने को मिलता है। तो ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो है ना, ये वाला पार्ट है। अगर आप ध्यान से देखो तो मैं आपको बताता हूँ। देखो ये आपका हिमालय वाला पार्ट हो गया, हिमालय वाला पार्ट हो गया जो भी बोल रहा है कि नॉर्दर्न में, नॉर्थ में है। फिर आपको बोला हिंदू कुश और सुलेमान रेंज, तो इधर आपको दिख जाएगा हिंदू कुश, हिंदू कुश पर्वत और सुलेमान, सुलेमान पर्वत श्रृंखला आपको इधर देखने को मिल जाएगा। अगर आप पूर्वांचल की बात करते हो नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स में, तो ये आपको नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स देखने को मिल जाएंगे, जिसको कि आप क्या बोलते हो, इसको आप बोलते हो पूर्वांचल। क्या बोलते हो आप, पूर्वांचल भी बोलते हो। और इधर में आपको देखने को मिल जाएगा ये जो है आपका, इधर आपको क्या मिल जाएगा, तो इंडियन ओशन, जो मैंने यहाँ पे लिख रखा है, ये जो पॉइंट्स मैंने यहाँ बताए हैं कि आपको साउथ में the large expanse of Indian Ocean, तो इधर में आपको इंडियन ओशन देखने को मिल जाता है, ठीक है। ये इंडियन ओशन वाला पोर्शन आपको देखने को मिल जाता है साउथ में, और इसी के बीच में हमारा ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट है। तो ये जो है ना, ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट है आपको, जिसको कि आप समझ पाओ, जो मैंने वहां बताया कि भाई इसके उत्तर में हिमालय है, उत्तर पश्चिम में आपको हिंदू कुश सुलेमान रेंज है, उत्तर पूर्व में आपको नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स है, और ये जो साउथ वाला पोर्शन है इंडियन ओशन है, ठीक है। ये वाला कौन सा हो गया, इंडियन ओशन का पार्ट है। कहने का मतलब है कि दक्षिण में इसके समुद्र का फैलाव आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो अभी मैंने आप, आपको एक रफ स्केच दिया, हम इसकी बातें आगे धीरे धीरे और करते जाएंगे। आपको समझने के लिए कि हिंदू कुश माउंटेन इस तरफ है, हिमालय इस तरफ है, नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स इस तरफ है, और ये आपका दक्षिण छोर में ये एक तरफ बे ऑफ बंगाल, एक तरफ अरब सागर, एक तरफ इंडियन ओशन, इससे घिरा हुआ है। तो ये आपका जो भारतीय उपमहाद्वीप है, ये उसका पोर्शन आपको देखने को मिल जाता है।
आगे बोल रहा है कि ये जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, it it includes the country like Pakistan, Nepal, Bhutan, Bangladesh, India. इसकी चर्चा हम कर चुके हैं कि भारतीय जो उपमहाद्वीप है उसमें कौन कौन सी कंट्रियां आती हैं, पांच, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, ठीक है, इसकी चर्चा हम कर चुके हैं। आगे लिख रहा है कि the Himalayas together with other ranges acted as a acted as a formidable physical barrier in the past, कि भाई हिमालय और पर्वत श्रृंखला के साथ मिलकर ना एक फॉर्मिडेबल बैरियर, ठीक ना, पैदा करता है इंडिया के लिए, एक फिजिकल बैरियर के रूप में काम करता है, मतलब जल्दी कोई भारत पे उस साइड से अटैक नहीं कर सके, एक तरह का सील्ड का काम करता है। क्या काम करता है? सील्ड का काम करता है। आगे लिखा हुआ कि except for a few mountain mountain pass such as Khyber, the Bolan, the Sipki La, the Nathula, the Bomdila etcetera, it is difficult to cross it. It has contributed towards the evolving of a unique unique regional identity of the Indian subcontinent. कि भाई हिमालय के खड़ा होने से, हिमालय के नॉर्थ में रहने से एक तरह का फिजिकल बैरियर, एक तरह का रुकावट तो पैदा करता ही है, और इन जगहों को आपको आप आसानी से इसको क्या कहते हैं एक्सप्लोर नहीं कर नहीं कर पाओगे। कुछ पासेस या कुछ दर्रे हैं जिसके थ्रू ही आप वहां जा आ सकते हो, जैसे खाइबर, बोलन, सिपकिला, नथुला, हम इसके सबकी चर्चा करेंगे, ठीक है, इन सब की चर्चा करेंगे। लेकिन ये बता रहे कि भाई आपको इन हिमालय के होने की वजह से और इन कुछ दर्रों जिससे कि आप माउंटेन पासेस से ही आप उसको क्रॉस करते हो, इसके इन सब चीजों के होने के कारण क्या है ना कि एक यूनिक रीजनल आइडेंटिटी जो नहीं होता है कि एक यूनिक रीजनल आइडेंटिटी दे दिया है भारत को, इंडियन सब कॉन्टिनेंट को एक अलग तरह का, हिंदी में आप क्या बोलते हो रीजनल आइडेंटिटी, एक अनूठी क्षेत्र की पहचान दे दी गई है, ठीक है, इन सब चीजों के होने की वजह से। आगे लिख रहा है कि peninsula Peninsula part of India extends towards the Indian Ocean. This has provided the country with a coastline of sixty-one hundred kilometer. मैंने बोला था कि अगर पेनिनसुला ऑफ इंडिया, जो भारतीय प्रायद्वीप की अगर आप बात करते हो, तो मैंने बोला कि इसका कोस्टलाइन जो है इकसठ सौ किलोमीटर का है। और अगर आप अगर सिर्फ मेनलैंड का कोस्टलाइन बोले, मुख्य भूमि का अगर आपको तटीय क्षेत्र पूछे तो इकसठ सौ किलोमीटर का, लेकिन आपको बोले कि सब कुछ मिला के अंडमान निकोबार, ठीक है, लक्षद्वीप, इन सबको मिलाएगा तो पंद्रह सौ सोलह है, कहीं सत्रह मिलेगा आपको, इतना किलोमीटर का है। तो ये मैंने लिखा हुआ है कि the entire geographical coast of the mainland plus the island group that is Andaman Nicobar located in Bay of Bengal and Lakshadweep in Arabian Sea. तो भाई अगर आपसे आपसे सिर्फ मुख्य भूमि का पूछे कोस्ट लाइन तटीय क्षेत्र कितना है तो इकसठ सौ, अगर आप बाकी सबको मिला के बोले अंडमान निकोबार लक्षद्वीप तो पंद्रह सौ पचहत्तर सौ सोलह या सत्रह है, ठीक है। इसे लिखा है कि thus India as a country is a physical diverse land providing occurrence of the varied resources. इसलिए इस प्रकार भारत एक देश के रूप में विभिन्न संसाधनों को एकता प्रदान करने वाला एक नहीं कहते हैं क्या इसको कहते हैं, एक भौतिक इकाई बना हुआ है, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हिमालय का प्राकृतिक भूगोल, फिजियोग्राफी ऑफ हिमालय। अच्छा, इससे पहले एक पॉइंट और आप समझ लो, यहाँ जो मैंने ये बताया ना इसको थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं। इकसठ सौ और ये पचहत्तर सौ सोलह सत्रह जो है इसको हम थोड़ा डिस्कस करते हैं, ध्यान देना। इस मैप पे चलते हैं जो मैंने इंडिया का मैप लगा के रखा था, यहाँ चलते हैं, थोड़ा इसको देखते हैं पहले अच्छे से।
देखो मैंने क्या बोला कि अगर आपसे, ध्यान देना दो चीजें हैं, अगर आपसे बोले कि कोस्टल इंडिया का टोटल कोस्टलाइन कितना है, इंडिया का टोटल कोस्टलाइन कितना है, तो मैंने बोला कि अगर आपसे पूछे मेनलैंड का तो वो इकसठ सौ किलोमीटर का है। लेकिन अगर आपसे पूछे कि सबको मिला के, देखो मेनलैंड करने का मतलब अगर आपसे सिर्फ स्टेट का पूछ ले, टोटल स्टेट का, या इसको आप स्टेट मत बोलो मेनलैंड ही बोलो ज्यादा अच्छा है। अगर आपसे मुख्य भूमि का पूछेगा तो वो आपका कितना हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा इकसठ सौ किलोमीटर का। स्टेट हटा दो, मुख्य भूमि समझो इसको आप, इसको अगर आपसे मेनलैंड का खाली पूछ रहा है, मुख्य भूमि का, और ये जब आपसे सब का पूछे तो इसमें ध्यान देना है कि जब आपसे बोलेगा कोस्टलाइन का, तो ये टोटल कोस्टलाइन जो है ये आपको पचहत्तर और सोलह, ये कितने स्टेट और कितने यूटी कवर करता है, इस बात को आपको याद रखना है। ये टोटल नौ नाइन स्टेट और चार यूटी को कवर करता है। अगर आपसे बोले कि भारत का टोटल पूरा का पूरा तटीय क्षेत्र कितने स्टेट और कितने यूटी कवर करता है, याद रखना नौ स्टेट और चार यूटी कवर करता है। इसको हम देखते हैं कैसे कैसे, ठीक है। जैसे देखो नौ स्टेट और चार यूटी, नौ स्टेट कौन कौन, तटीय क्षेत्र की बात करें, देखो एक हो गया गुजरात, दूसरा हो गया महाराष्ट्र, तीसरा हो गया गोवा, चौथा हो गया कर्नाटका, पांचवा हो गया केरला, छठा तमिलनाडु, सातवां आंध्र प्रदेश, आठवां आपका उड़ीसा, नौवां हो गया वेस्ट बंगाल। तो ये नौ तो स्टेट हो गए, हो गया ना। चार यूटी की अगर हम बात करते हैं तो चार यूटी में नौ स्टेट कौन कौन से हो गए, देखो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, इसके अलावा आपका हो जाएगा क्या, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। ये आपके नौ स्टेट हो गए। यूटी की अगर हम बात करते हैं तो अंडमान निकोबार, दमन दीव, ठीक है, इसके अलावा आपका हो जाएगा लक्षद्वीप, इसके अलावा आपका क्या हो जाएगा पुडुचेरी, पुडुचेरी, ठीक है। तो ये चार। तो आपका अगर आपसे बोले कि भारत का टोटल तटीय तटीय क्षेत्र कितने स्टेट और कितने यूटी कवर करता है, नौ स्टेट और चार यूटी कवर करता है, बात ध्यान में रखना। अब इसमें से पूछ लेता है कि भाई सबसे ज्यादा कोस्टलाइन किस स्टेट का है। देखो अब इसमें क्वेश्चन क्या बनता है, अगर आपसे बोल दे कि लार्जेस्ट लार्जेस्ट आपसे स्टेट पूछे कि सबसे ज्यादा स्टेट कौन सा, किस स्टेट का कोस्टलाइन सबसे बड़ा है, उत्तर होगा गुजरात। अगर आपसे लार्जेस्ट यूटी का पूछ ले कौन सा यूटी है जो सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो कोस्टलाइन को शेयर करता है, तो आपका क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा अंडमान निकोबार। क्या हो जाएगा, अंडमान निकोबार, याद रखना इसको, अंडमान निकोबार। वैसे अगर आपसे बोल ले कि स्मॉलेस्ट जो सबसे कम जो सबसे कम कोस्ट लाइन है स्टेट का वो किसका है? तो गोवा का है। वो किसका है? वो गोवा का है। सबसे छोटा कोस्ट लाइन किसका है? गोवा का है। और अगर आपसे यूटी में पूछ ले यूटी में किसका है, तो दमन एंड दीव का है। किसका है? दमन एंड दीव का है। इसको लिखो आप लोग ध्यान से। मैंने क्या बोला है कि टोटल कोस्ट लाइन इंडिया का पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर का है। इसमें नौ स्टेट और चार यूटी को कवर करके नौ स्टेट मैंने बताया, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। नौ स्टेट हो गए। चार यूटी में आपका हो गया अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पुडुचेरी और दमन दीव। इसमें से भी हाईएस्ट शेयरिंग कोस्ट लाइन किस स्टेट का है? गुजरात का। लोएस्ट किसका है? गोवा का है। हाईएस्ट यूटी में कौन शेयर करता है? तो अंडमान निकोबार। और लोएस्ट कौन यूटी में शेयर करता है? दमन एंड दीव। लगभग ये छियालीस किलोमीटर का है, ये ज्यादा है भी नहीं, छियालीस किलोमीटर का है दमन एंड दीव का। तो ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट मैंने अभी ये बोला था कि इंडिया का टोटल मेन मेनलैंड बाउंड्री कितना है भाई, तो मैंने बोला पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर का। ये भी मैंने बताया था, पहले इसको आप लिखो फिर हम उसको बताते हैं आपको, ठीक है। अब देखो इंडिया का इंडिया का जो मेनलैंड बाउंड्री है जो इंटरनेशनल बाउंड्री से जुड़ा हुआ है, इंडिया का जो मेनलैंड बाउंड्री है जो इंटरनेशनल बाउंड्री से दूसरे इंटरनेशनल दूसरे राष्ट्रों से जुड़ा हुआ है, वो मेनलैंड बाउंड्री कितना है? तो पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर का है। कितना है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर का है। अब ये पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर कितने स्टेट और कितने यूटी कवर करता है? तो सोलह स्टेट सोलह स्टेट को कवर करता है ये, और दो यूटी कवर करता है। तो अगर आपसे बोले कि भारत का मुख्य भूमि मेनलैंड है जो इंटरनेशनल दूसरे राष्ट्र से, ठीक है, जुड़ा हुआ है, वो कितना है, भूमि की टोटल लंबाई कितनी है, ठीक है, उसकी टोटल सीमा की लंबाई कितनी है, तो पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है, जो इसमें सोलह स्टेट और दो यूटी कवर होता है। ध्यान देना कौन कौन सा, देखो मैं आपको दिखाता हूं। अगर मेनलैंड की बात है जो दूसरे देश से जुड़ा हुआ है, इधर आपको पाकिस्तान दिख रहा है, इधर अफगानिस्तान दिख रहा है, इधर तिब्बत चाइना दिख रहा है, ये नेपाल दिख रहा है, इधर आपको भूटान दिख रहा है, इधर बांग्लादेश दिख रहा है, दिख रहा है ना, इधर आपको म्यांमार है, ये आपका म्यांमार हो गया, जिसको कि आप बर्मा बोलते हो। तो यही मैंने बताया कि भारत का जो मुख्य भूमि है जो दूसरे राष्ट्र से इंटरनेशनली जुड़ा हुआ है, उसकी टोटल लंबाई कितनी है? तो पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर की। इसमें सोलह स्टेट और दो यूटी आते हैं। देखो सोलह स्टेट कौन कौन से, ध्यान देना, एक गुजरात, दूसरा राजस्थान, तीसरा पंजाब, ठीक है। अब जम्मू कश्मीर लद्दाख ये दो यूटी हो गया, तो यूटी में तो हमको पता चल गया जे एंड के और लद्दाख, ये तो हमें दो निकल गया। सोलह स्टेट की बात कर रहे हैं, दो यूटी हमने लिख दिया। सोलह स्टेट में गुजरात, राजस्थान, पंजाब, देखो हिमाचल प्रदेश, उत्तर उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, ठीक है। इसके अलावा आपका हो जाएगा इधर से बिहार, इसके अलावा हो जाएगा आपको वेस्ट बंगाल, देख रहे हो, दिख रहा है। इसके अलावा हो जाएगा आपका सिक्किम, और सिक्किम के अलावा ये जो सात और आपको नॉर्थ ईस्टर्न जो नहीं बोलते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न सेवन सिस्टर, तो ये सातों हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश, दस, असम में ग्यारह, मेघालय बारह, त्रिपुरा तेरह, मिजोरम चौदह, मणिपुर पंद्रह और नागालैंड सोलह। तो ये सोलह आपके स्टेट हो गए। देख लो, अगर आपसे बोले कि इंडिया का मेनलैंड बाउंड्री जो दूसरा इंटरनेशनली कनेक्टेड है उस सीमा की टोटल लंबाई कितनी है, तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर की है। ये कितने स्टेट को जोड़े हुए हैं, तो सोलह स्टेट और दो यूटी को जोड़े हुए हैं। दो यूटी आपके ये हो गए, यूटी को मैं अलग से लिख दे रहा हूँ, ये दो यूटी हो गए आपके, ये एक ये दूसरा ये। और स्टेट की बात करते हैं तो गुजरात, राजस्थान, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल या उत्तराखंड इसको आप बोल लो, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, इसके अलावा आपका सात ये सेवन सिस्टर्स। तो ये आपका हो गया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और नौ और सात सोलह। तो नौ और सात सोलह, ये टोटल सोलह स्टेट को कवर करता है। इस बात को भी आप ध्यान में रखना। देखो क्वेश्चन जब उठने लगता है ना तो किसी प्रकार क्वेश्चन उठ जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कोस्ट लाइन में कितने स्टेट कवर होते हैं, कितने यूटी कवर होते हैं, हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन किसका, लोएस्ट किसका, तो ये सब बातें आपको ध्यान में होनी चाहिए। और मोस्ट शेयरिंग स्टेट अगर आपसे इससे पूछ ले कि भाई सबसे ज्यादा इंटरनेशनल बाउंड्री कौन सा स्टेट शेयर करता है, सबसे ज्यादा इंटरनेशनल बाउंड्री कौन सा स्टेट शेयर करता है, तो भाई मोस्ट शेयरिंग स्टेट है आपका, मोस्ट शेयरिंग स्टेट है आपका West Bengal. Most sharing state कौन है आपका, तो वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल है। याद रखना कि सबसे ज्यादा इंटरनेशनल बाउंड्री कौन सा राज्य शेयर करता है, कौन सा ऐसा राज्य है जो सबसे ज्यादा अपना सीमा को साझा करता है इंटरनेशनली, तो वो हो जाएगा वेस्ट बंगाल, लगभग पच्चीस सौ किलोमीटर के आसपास का है। ठीक है, सो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं, इसके बाद हम अभी पढ़ेंगे फिजियोग्राफी ऑफ हिमालय, उसको हम स्टार्ट करने वाले हैं। हम जहां देखेंगे हिमालय का ओरिजिन और इसके डिवीजन्स की तरफ चलते हैं। तो ये जितना ही बेसिक फंडा होता है इंडिया का, ये सारे के सारे जो प्रश्न निकल गया था ये सब मैंने आपको बता दिया है। सो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं कहाँ से, फिजियोग्राफी ऑफ हिमालय। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ से हम देखते चलेंगे चीज़ों को, ठीक है।